और उस वक्त को याद करो जब तुम सुभा को अपने घर से रवाना होकर एमान वालों को लड़ाई के लिए मूर्चों पर मौका बे मौका तैनात करने लगे और खुदा सब कुछ सुनता और जानता है उस वक्तों मेंसे दो जमातों ने जो छोड़ देना चाहा मगर खुदा उनका मददगार था और मौमिनों को खुदा ही पर भरुसा रखना चाहिए और खुदा ने बदर की लड़ाई में भी मतुमारी मदद की थी और उस वक्त भी तुम बे सरवा सामान थे पस खुदा से डर और उन एहसानों को याद करो ताकि शुक्र करो जब तुम मौमिनों से यहा कहकर उनके एहर उनके दिल बड़ा रहे थे कि क्या या काफी नहीं की परवर्दिगार तिन हदार फरिष्टे नाजिल करके तुमें मदद दे हाँ अगर दिल को मजूद रखो और खुदा से डरते रहो और काफिर तुम पर जोश के साथ याका याकी हामला कर दें तो परवर्दिगार पांच हदार परिष्टे जिन पर निशान होंगे तुम्हारी मदद को भेजेगा और उस मदद को तो खुदा ने तुम्हारे लिए बशारत खुश खबरी का जरिया बनाया यानि इस लिए कि तुम्हारे दिलों को उस से तसल्दी हासिल हो वरना मदद तो खुदा ही की है जो गालिब और हिकमत वाला है या खुदा ने इस दिये कि काफिरों की एक जमात को हला किया उन्हें जरिल वा मगलू कर दे कि जैसे आए थे वैसे ही नाकाम वापस चाहें एप पेगंबर इस काम में तुम्हारा कुछ अख्तियार नहीं अब दो शक्ले हैं या खुदा उनके हाल पर भेरवानी करे या उन्हें आजब दे कि ये जालिम लोग है और जो कुछ आसमानों में हैं और जो कुछ जमीन में हैं सब खुदा का खुदा ही का है वह जिसे चाहे बख्ष दे और जिसे चाहे अजब करे और खुदा बख्षने वाला महरमान है